असलाम अलेकुम जी हमने ये शॉपिंग.online.pk से एक पार्सल बुक कराया था चंद दिन पहले वो हमारे घर आया था और TCS के थूँ आया था TCS एक बहुत बड़ा नाम है पाकिस्तान में अथेंटिक कोरियर सर्विस है तो हुआ ये कि जब समान आया और पेमेंट अन डिलिवरी थी उनको पैसे दे दिये वो चले गए तो जब पार्सल खोला गया तो उसमें से गंदे कपड़े निकले तो TCS से तो ये एक्सपेक्ट नी किया जा सकता है क्योंकि ये लोग कोई भी शिप्मेंट लेने से पहले पैक करने से पहले उसको चेक करते हैं तसली से फिर हमने ये किया हमने दुबारा मंगवाया और फिर अपने दफ्तर के अड्रेस पे मंगवाया और कुछूते वगरा थे तो वो आज ये TCS के एक राइडर हैं ये लेके आए और ये में सामने बैटे में इनका मैं नाम और इसलिए नहीं बताना चाहूंगा क्योंकि आपिसली इनका कोई कसूर नहीं है ये सिर्फ एक राइडर है बढ़िया आप देख सकते हैं कि ये TCS का पूरा इनका बैग है जिसमें इनका सारा और ये TCS की रसीद है और ये शिप नहीं आज स्लिपर्स जो भेज़े हैं ठीके जी तो अभी ये आए है अभी हमने इनको रिक्वेस्ट की कि ये खोल के हमें दिखाएं फिर पैसे ले तो पहले तो ये कह रहे थे कि ये इजाज़त नहीं है और जब हमने इंसिस्ट किया तो उन्होंने का जी खोल ले आप क्य निकालें बहें एक फटी भी गंदी जीन्स है यानि ये रदी कपड़े इन्होंने वजन सिर्फ करने के लिए डाला और इसके अंदर कोई जूता नहीं है कुछ भी नहीं है और ये जूट है और ये फ्रॉड है तो ये शॉपिंग.online.pk का ये काम है ये धोका धही और इस साइबर क्राइम FIA में भी दर्खास देंगे. इन लोगों से बचें और इनका लिंक भी हम हर जगा पे शेयर करेंगे. बहुत बहुत शुक्रिया.